नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस Lpg गैस रूम हीटर को असेंबल करेंगे। काफ़ी किफ़ायती है यह रूम हीटर, लेकिन दोस्तों इसको आप इस्तेमाल करते हुए किन किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए वो बातें भी आपके लिए जानना ज़रूरी है। हाँ, ये सस्ता पड़ता है हमारी जेब को और आप इसे आसानी से फिट भी कर पाएंगे। मैं आपको इस वीडियो में इसकी सारी विधियाँ बताऊंगा फिट करने की, लेकिन इसको इस्तेमाल करते हुए आप किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए वो सभी बातें भी आपको जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहला जो कंपोनेंट है दोस्तों जो आपको हीट प्रदान करता है वो ये बल्ब है। ये लोहे की तारों का बना हुआ है। पहले ऐसे जो बल्ब आते थे वो, उनको मेंटल बोलते थे, शायद वो इधर उधर करने से वो जल्दी ख़राब हो जाते थे, लेकिन ये नहीं ख़राब होगा। ये आपका पूरी सर्दी भी चलेगा और शायद एक ही आपको इस्तेमाल करना पड़े एक सर्दी में दो का। और ये वो प्लेट है जहाँ पर हम इस बल्ब को फिट करेंगे। इसके पीछे जो प्लेट है दोस्तों ये, ये हीट को पीछे जाने से रोकती है और हीट हमें आगे मिलती रहती है। ये इसका वाल्व है। सारी बातें विस्तार से करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि इसमें मॉडर्न रूप कौन-कौन से आए हुए हैं इन हीटरों में। ये जो बल्ब है ये एक लोहे का गोल गेंद जैसा है, एक सुराख आप देख रहे हैं, वो भी मैं बताऊंगा क्यों है वो सुराख। और ये वो प्लेट है, स्टील की प्लेट है और उस पर ये एक नाली लगी हुई है, इसके एक सिरे पर चूड़ियाँ बनी हुई हैं। यही गैस इस बल्ब तक लेकर जाएगी। आप इसे आसानी से बना लेंगे। इसके लिए हमें एक दो या तीन किलो का Lpg का सिलेंडर चाहिए, वो अच्छा होना चाहिए। और इसके ऊपर हमने वाल्व के ऊपर एक जेट को फिट कर दिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक सुराख वाला जेट हमें इस पर फिट करना होता है। ये स्पेंडल के साथ गैस को ऑन ऑफ करेगा, जो अभी आप देख रहे हैं। लेकिन इस विषय में मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि आपको सर्टिफाइड कंपनी के ही ये सभी चीज़ें लेनी चाहिए। ये एक इंडियन जुगाड़ हम इसे कह सकते हैं। इस तरह की फैमिली के जो हीटर होते हैं दोस्तों वो Patio Gas Heater के नाम से जाने जाते हैं और हमारे इंडिया में भी वो मिल जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर इनका इस्तेमाल विदेशों में होता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके ऊपर फिर आपको ये एक सिलेंडर नुमा वाल्व फिट करना है इस जेट के ऊपर, और उसके ऊपर फिर हम उस नली को फिट करेंगे, अभी आप देख पाएंगे। तो मैं आपको बता रहा था कि ये जो इसका मॉडर्न रूप है वो विदेशों में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। और आपको एक बात हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि ये जो gas geyser होते हैं दोस्तों Lpg से चलने वाले, ये हमेशा आउटडोर के लिए ही होते हैं लगभग। इंडोर में हमें इसे इस्तेमाल करते हुए काफ़ी सावधानियाँ का इस्तेमाल करना होता है, वो मैं आपको बताऊंगा। अब हमने इस वाल्व को इस जेट के ऊपर फिट कर दिया है। ये अच्छी तरह से टाइट होना चाहिए। अगर आपको लूजिंग समस्या लग रही है तो आपको इस पर टेफ्लॉन टेप लगा लेना चाहिए। ये गैस से संबंधित कार्य है। अगर आप परफेक्ट हैं इस कार्य में, आप टेक्नीशियन हैं तो ही ये कार्य करें। आप घर पर ऐसा कार्य ना करें और ना करने की कोशिश करें, ये खतरनाक हो सकता है आपके और आपके जीवन के लिए। तो दोस्तों हमने वो सारी चीज़ें असेंबल कर दी है। अब हमने इसको ऑन किया है। ऑन करने के बाद आपने देखा कि इसमें गैस का जो फ्लेम है वो धीरे-धीरे लाल होना शुरू हो गया है, लेकिन हम इससे संतुष्ट नहीं हैं, शायद इसमें कुछ कमी रह गई है जिसे हमें दोबारा से देखना होगा। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये काफ़ी सस्ता पड़ता है, लगभग 25 या 30 दिन का जो गैस है वो लगभग 2 या 2.5 किलो गैस ही आपका खर्च होता है। लेकिन आपको कभी भी इसे इंडोर में यूज़ करते हुए नहीं सो जाना चाहिए और ना ही इसे इंडोर में यूज़ करना चाहिए, ये खुले के लिए बनाए होते हैं। तो दोस्तों हमने इस वाल्व के ऊपर एक वाल्व और फिट कर दिया है ताकि इसकी जो फ्लेम है वो थोड़ी तीव्र हो जाए, थोड़ी तेज़ हो जाए। इसमें हमें कुछ कमी महसूस हुई, इसलिए हमने इस पर एक वाल्व और फिट कर दिया ताकि इसकी जो जेट की गैस फेंकने की स्पीड है वो थोड़ी बढ़ जाए, उसको ऑक्सीजन का सपोर्ट मिल जाए साइडों से। हमने दोबारा से फिर कोशिश की और अब भी वो बात नहीं बन पाई जो बननी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर हम इसे ऐसी अवस्था में फिट कर देंगे तो ये गैस ज़्यादा मात्रा में खाएगा और जल्दी ही हमारा सिलेंडर खाली हो जाएगा। आपकी 2 या 2.5 किलो गैस ही शायद एक महीने में लगे अगर आपको इसको अच्छी तरह से असेंबल कर पाएंगे। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, इसको आपको कभी भी इंडोर में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मैं आपको हर बार बताता हूँ, जब भी मैं gas geyser का टॉपिक लेकर आता हूँ तो मैं आपको कहता हूँ कि जहाँ भी आग जलेगी वहाँ पर वो ऑक्सीजन का इस्तेमाल करेगी, यानी कि ऑक्सीजन की सहायता से ही ये आग जलती है। जब मैं आपको ये गेंद दिखा रहा था, जो अभी ये लाल आपको दिखाई दे रही है, इसमें एक सुराख देखा था ना आपने, वो ऑक्सीजन इसके अंदर जाने के लिए ही बना होता है ताकि आग को जलने में सहायता मिल जाए, क्योंकि ऑक्सीजन जहाँ नहीं होगी वहाँ आग कभी भी नहीं जलेगी। इसलिए अगर आप इसे इंडोर पर इस्तेमाल कर रहे हैं और रात को इस्तेमाल करते करते हुए आप सो गए तो सुबह तक सारे कमरे की ऑक्सीजन ये आग आपकी ले जाएगी और आपके साथ कोई भी हादसा हो सकता है। इसलिए मैं आपको हर वक्त हाथ जोड़कर कहता हूँ कि कभी भी ऐसे उत्पादों का इस्तेमाल कभी भी आप कमरे में ना करें। ये जो गैस हीटर हैं इस तरह के ये बाहर आउटडोर के लिए बनाए जाते हैं, शादियों में, फंक्शनों में या फिर हॉल में या फिर लॉबी में, वहाँ पर आप इसका इस्तेमाल अच्छा कर सकते हैं और ये अच्छा रिजल्ट भी देता है। देखिए हमने फिर इसमें कुछ फेरबदल किया, लेकिन अब भी वो बात नहीं बन पाई। गैस की लो ज़्यादा है लेकिन उसका जो तीव्र यानी कि जो ताप है वो नहीं है, तो हमें इसमें कुछ और चेंजिंग करने की ज़रूरत है। तो हमने सोचा क्यों ना इसका जेट ही बदल दिया जाए। तो अब हम इसको दूसरे जेट के साथ चेक करेंगे। तो मैं आपको बता रहा था कि इसके मॉडर्न रूप आपको Patio Gas Geyser के रूप में मिल जाएंगे। अगर आप सर्च करेंगे तो इंडिया में भी ऐसे gas geyser आते हैं जो Lpg चलते हैं और काफ़ी सुरक्षित होते हैं, लेकिन सिर्फ आउटडोर के लिए ही आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बात हमेशा आपको याद रखनी चाहिए। तो दोस्तों हमने इसके जेट को बदला और अच्छा रिस्पॉन्स हमें प्राप्त हुआ। आप खुद भी देख सकते हैं कि कितना लाल हो गया है जो हमारा ये मेंटल है लोहे वाला, और अच्छा रिज़ल्ट आया है। लेकिन शायद कमी कुछ रह गई है, हम दोबारा से फिर हमने एक उसके ऊपर वाल्व और लगाया है और दोबारा से फिर चेक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस gas geyser को आप जेब के हिसाब से तो परफेक्ट पा सकते हैं, लेकिन अपने पर्यावरण के अनुसार इसको आप इंडोर में यूज़ नहीं कर सकते। आप इसको आउटडोर में ही यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि सर्दियां बहुत हो चुकी हैं, तो इसलिए ऐसे उत्पादों की हमें आवश्यकता होती है जो हमारी जेब को भी सूट करें और हमारे स्वास्थ्य को भी लाभ पहुंचाएं। लेकिन इंडोर में इस्तेमाल करेंगे तो आपको ये नुकसान ही पहुंचा सकता है। देखिए काफ़ी बायोमेटल लाल हो चुका है, यानी कि अब इसमें लग रहा है कि हम शायद सफलता के नज़दीक पहुंच चुके हैं, लेकिन कोशिश करते हैं इसको थोड़ा सा और इम्प्रूव करने की। ये जो सिलेंडर दोस्तों ये जुगाड़ ही होते हैं, इसलिए इनमें आप ज़्यादा गैस मत डालिए। अगर तीन किलो सिलेंडर है तो उसमें दो किलो के आसपास ही गैस डालिए, क्योंकि रिस्क कहीं भी पैदा हो सकता है। इसलिए आप सर्टिफाइड कंपनी का ही सारा प्रोडक्ट इस्तेमाल करें और आप अगर इसे पूरा का पूरा आ, किसी कंपनी के द्वारा निर्मित हो तभी वो लें, जुगाड़ ना करें। जुगाड़ कभी भी फेल हो सकता है, ये बातें आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। तो दोस्तों देखिए अब रिज़ल्ट हमें मन मुताबिक प्राप्त हो चुका है। काफ़ी अच्छा लाल इसका वो था और हम दोबारा से फिर इसमें सारी चीज़ें व्यवस्थित करके दोबारा से हमने इसको चलाया और देखिए आप, और काफ़ी हीटअप ये दे रहा है। शायद दो या तीन किलो गैस आपकी पूरा महीना आपका काम चला सकती है, लेकिन इंडोर में इस्तेमाल मत कीजिएगा। और गैस जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपका तीन किलो सिलेंडर है तो दो किलो गैस ही डालें और पूरा का पूरा कंप्लीट अगर किसी कंपनी से आपको निर्मित मिल रहा है आईएसआई मार्का तो ही उस कंपनी से ख़रीदें। तो दोस्तों इंडोर में कभी भी इस्तेमाल ना करें, आउटडोर के लिए परफेक्ट है और किसी पूर्ण निर्मित कंपनी के द्वारा बनाया हुआ ही प्रोडक्ट आप लें। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।